तो हेलो गाइज, आज की इस वाले वीडियो में हम डिसकस करने वाले हैं, टैंग सैन की बच्चों के बारे में, और हम इस वाले वीडियो में यह भी जानने वाले हैं कि टैंग सैन की बेटे का शादी किस से होती है, हम सब कुछ इस वाले वीडियो में जानने वाले हैं, तो वीडियो को जरूर से ही अंत तक देख लेना है, तो चलिए बिना किसी देरी किये यह वीडियो को स्टार्ट करते हैं, ताम सान हे शाओ वो दोहरा गौड्स बन गया है, साथ राक्षसों ने भी एक ही दिन विवाह किया था, बाद में, उन्होंने डोरो मेनलैंड में एक साथ यात्रा करने का फैसला किया, पद की तलाश में सभी साथ राक्षस अंत में गौड्ड बन जाते हैं, उनमें से तांसान परिवार सबसे खुश है, क्योंकि उनका पूरा परिवार आखिरकार गौड्ड बन गया उनके माता पिता, पुत्रक, पुत्री, दामाद और पौत्र सभी देवता हैं, ओसकर और निंग रोंगरोंग में साथ राक्षस सबसे अच्छे भाग्य हैं, उन्हें अब सिनहासन की तलाश करने की आवश्चकता नहीं है, जब हैक्सियन द्वीब का शीर्शक दोरों को पदोनत किया गया था, वे पहले ही भोजन के देवता और निने कोली देवी की विरासत प्राप्त कर चुके हैं, जब तक वे 99 के स्तर तक साधना करते हैं, मूल्यांकन किया जा सकता है, अंत में ओसकर और निंग रोंगरोंग ने सफलता पूर्वक मूल्यांकन पास कर लिया, दूसरे स्तर के देवताओं के देवता और नौरंग की देवी पूछने का इरादा नहीं था, दाई मुबाई सेवन मॉंस्टर्स की बॉस है, उसकी ताकत तान सैन के बाद दूसरी है, आखिरकार युद्ध के गौड्स को प्राप्त किया उनकी पतनी जू जू किंग ने गती के गौड्स के गौड को प्राप्त किया, यद्यपी वे सभ देवता हैं, लेकिन उनकी मार्शिल आर्ट फ्यूजन तकनीक गोस्ट वाइट टाइगर पहले दरजे के गौड्स की ताकत पहले से ही है, सौभाग्य से उन दोनों ने डोरो महादवीग पर संतान छोडी दाई मुबाई और जू जू जूकिंग से पहले एक भगवान बन गोड्ड बनने के बाद क्योंकि वे दूसरे स्तर के देवताओं के उत्तराधिकारी हैं, रिष्टेदारों को इश्वर के दाईरे में नहीं ला सकते इसलिए उनके बच्चे डोरो कॉंटिनेंट पर रहते हैं, हालां की, दस हजार साल बाद उनके वन्शज हुओ युहाओ भी तांग सैन के दामाद बने इससे दोनों रिष्टे और भी करीब आते हैं, लेकिन टैंग सैन इस शादी से सहमत नहीं थे, क्योंकि टैंग वुटोंग और हुओ युहाओ एक साथ हैं, मैंने तांग वुटोंग को लगभग कई बार मार डाला, तांग वुटोंग को पी जोता कर सकता है, और अन्य लोगों के सापेक्ष माहोंग जुन उनका अनुभव दैनिय है, हालांकी, माहोंग जुन और बाई यान्जियांग आखिरकार पति-पत्नी बन गए, लेकिन क्योंकि बाई अगरवुड की ताकत बहुत कम होती है, गौड्स का वर्सा नहीं मिल सक वह केवल माहोंग जुन से अलग हो सकती है, बाई अगरवुड माहोंग जुन के साथ देवताओं के देवता में प्रवेश करने की योग्यता प्राप्त करने में सक्षम होने के लिए वह गया, लेकिन अन्त में ताकत की कमी के कारण नतीस्तन मूल्यांकन विफल हो जाता है और वलकन के देवता को विरासत में नहीं मिल सकता है और माहोंग जुन गौड्स बनने के लिए उन्होंने दूसरे स्तर के देवता फीनिक्स गौड्स की विरासत को स्विकार करना जारी रखा अंत में माहोंग जुन ने फीनिक्स गौड्स का मूल्यांकन पास कर लिया, पेले इश्वर के दाइरे में प्रवेश करें और बाई अगरवुड अंत में डोरो महादवीप पर अकेली थी। पेले इश्वर के विमान का स्वामी बन गया। आयन डोरो में लैंड के जीवन का मूल बन गया। लेकिन उनके दूसरे पिता यूश्याओ गैंग देवता नहीं बन सकता लेकिन यूश्याओ गैंग और लियू एरलॉन की भावी पीधिया है। और बगल के बेल आइकन पर भी क्लिक कर लेना है। ताकि मैं कोई साभी विडियो अपलोड करूँ तो सबसे पहले आप लोगों के पास पहुँचे। तो मैं मिलता हूँ अद्ली वाली विडियो में अद्ली एक्स्प्लेनेशन के साथ में तब तक के लिए बाई बाई एंड टेक केर।